नमस्कार दोस्तों, gk Sansar में आप सभी का स्वागत है। आज हम सब भोजन के बारे में बात करेंगे और ये जो टॉपिक है वो आने वाले ctet, btet, uptet और SSC के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि इससे परीक्षाओं में पूछे जाते हैं कि कौन से विटामिन से हमारे शरीर में क्या होता है, कौन से विटामिन की कमी से हमारे शरीर में रोग होता है। ये सब क्वेश्चन जो है इसमें अक्सर पूछे जाते हैं, इसलिए इस टॉपिक को आप सबके लिए लेकर आया हूँ। अगर आप gk Sansar से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और जो पास में बेल है उसे भी क्लिक कर सकते हैं। बेल पे क्लिक करने से आपको टाइम पे नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप वीडियो देख पाओगे। और आपको gk Sansar पे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगी, जैसे GK GS की ट्रिक्स और ctet, btet, uptet से जुड़े बहुत ही स्टडी नोट्स मिल जाएंगी और बहुत कुछ है। आप एक बार जाकर चेकआउट कर सकते हैं कौन सी वीडियो आपके लिए उपयोगी है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अगर आपको कोई कमी लगती है तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और कोई अगर आप सुझाव देना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। आपका कमेंट मेरे लिए बहुत ही उपयोगी होगा। तो आइए शुरू करते हैं। पहले जानते हैं भोजन किसे कहते हैं, भोजन होता क्या है। तो ऐसा कोई भी पदार्थ जो कार्बोहाइड्रेट, वसा, जल तथा प्रोटीन से बना हो और जीव द्वारा ग्रहण किया जा सके वह भोजन कहलाता है। ठीक है, ऐसा कोई भी पदार्थ जो कार्बोहाइड्रेट, वसा, जल तथा प्रोटीन से बना हो और जीव उसे ग्रहण करे तो वह भोजन कहलाता है। जीव न केवल जीवित रहने के लिए बल्कि स्वस्थ और सक्रिय जीवन बिताने के लिए भोजन करते हैं। भोजन में अनेक पोषक तत्व होते हैं जो शरीर का विकास करते हैं, उसे स्वस्थ रखते हैं और शक्ति प्रदान करते हैं। भोजन में पाए जाने वाले आवश्यक तत्व हैं, उनके बारे में हम जानते हैं। भोजन में पाया जाता है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा और तेल और विटामिन और खनिज, यानी vitamins और मिनरल्स। ठीक है, तो आइए आगे देखते हैं। भोजन में सभी पोषक तत्व होने चाहिए, जैसे कि मांसपेशियों और ऊतकों को सबल बनाने के लिए प्रोटीन, ऊर्जा या शक्ति प्रदान करने के लिए कार्बोहाइड्रेट और वसा। ठीक है, अगर ऊर्जा और शक्ति प्रदान हमारे शरीर को करवाना है, करना है तो उसमें जो मेन भूमिका होती है वो होती है कार्बोहाइड्रेट और वसा की। मजबूत हड्डियों और रक्त के विकास के लिए हमें मिनरल्स यानी कि खनिज लवण और स्वस्थ जीवन एवं शारीरिक विकास के लिए vitamins चाहिए। ठीक है, शरीर के विभिन्न पोषक तत्वों, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज की आवश्यकता मनुष्य की आयु, लिंग, शारीरिक श्रम और शारीरिक दशा पर निर्भर करती है। जो पोषक तत्व हैं वो मनुष्य की आयु पे, एज पे, उसकी लिंग पे, शारीरिक श्रम जितना वो मेहनत करता है उसके अकॉर्डिंग और शरीर की दशा पे निर्भर करती है। शारीरिक श्रम करने वाले एक मजदूर को दफ्तर में काम करने वाले व्यक्ति की अपेक्षा कहीं अधिक शक्ति प्रदान करने वाले भोजन की आवश्यकता होती है। अगर आप ऑफिस में काम करते हैं तो आपसे ज़्यादा जो मजदूर है, जो कि बाहर शारीरिक ज़्यादा काम करता है, उसे आपसे ज़्यादा भोजन की आवश्यकता होती है। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान करने वाले बच्चों की माताओं को शारीरिक परिवर्तनों के कारण अधिक प्रोटीन और खनिजों की आवश्यकता होती है। जो महिलाएं गर्भवती होती हैं या स्तनपान कराती बच्चे को दूध पिलाती हैं, उनको शारीरिक परिवर्तनों के कारण अधिक प्रोटीन और खनिज की आवश्यकता होती है। इसलिए यह जरूरी है कि हर व्यक्ति अपनी आयु, लिंग, काम की दशा आदि के अनुसार अपने भोजन में सभी आवश्यक पोषक तत्व शामिल करे। मनुष्य की इन आवश्यकताओं को पूरा करने वाले भोजन को संतुलित भोजन कहते हैं, इसे बैलेंस डाइट कहते हैं। और भोजन के प्रकार क्या हैं, आइए उनके बारे में जानते हैं। पहले हम बात करेंगे शक्तिदायक भोजन के बारे में। इसमें कार्बोहाइड्रेट तथा वसायुक्त भोजन को शक्ति प्रदायक भोजन कहते हैं। ठीक है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट और वसा युक्त भोजन हो उसे शक्तिदायक भोजन कहा जाता है। जिसमें दालें, कंदमूल, सूखे मेवे, चीनी, तेल और वसा इस वर्ग में आते हैं। उसके बाद आता है शरीर निर्माण करने वाले भोजन। इसमें अधिक प्रोटीन वाला भोजन शरीर निर्माण करने वाला भोजन कहलाता है। भारतीय नस्ल की देसी गाय का दूध, घी, दाल, तिलहन, गरी और कम वसा वाले तिलहन के उत्पाद इस वर्ग में आते हैं। प्रोटीन हमारे शरीर के लिए अत्यंत आवश्यक तत्व है और ये हमें मिलता है मांस, मछली, अंडे इत्यादि भी प्रोटीन के अच्छे स्रोत हैं। उसके बाद बात करते हैं संरक्षण देने वाले भोजन। जिस भोजन में प्रोटीन, विटामिन और खनिज अधिक पाए जाते हैं उसे संरक्षण देने वाला भोजन कहते हैं। दूध और दूध के उत्पाद, अंडे, कलेजी, हरी पत्तेदार सब्जियां और फल जो है इसी वर्ग में आते हैं।
और भोजन को अधिक उबालने या तलने से बहुत से पोषक तत्व जो होते हैं वह नष्ट हो जाते हैं। इसलिए इस बात का पूरा ध्यान रखना चाहिए कि खाना सही तरीके से पकाया जाए जो हमारे शरीर को एनर्जी दे। उसके बाद बात करते हैं पोषक तत्वों के कार्य और उनके स्रोत। प्रोटीन, प्रोटीन की बात करते हैं तो शरीर में ऊतकों, मांसपेशियों और रक्त जैसे महत्वपूर्ण द्रव्यों का निर्माण, संक्रमण का सामना करने के लिए एंजाइम और रोग प्रतिकारक तत्वों के विकास में सहायता करता है। और इसका जो स्रोत है जहाँ से हमें प्रोटीन मिलता है वो ताज़ा या सुखाया हुआ दूध, पनीर, दही, तिलहन और गिरी, सोयाबीन, खमीर, दाल, मांस, कलेजी, मछली, अंडे और अनाज से हमें प्रोटीन मिलते हैं। बच्चों में प्रोटीन की कमी से मरास्मस यानी सूखा रोग और क्वाशियोरकोर हो जाता है। अब बात करते हैं वसा की। तो शक्ति के संकेंद्रित स्रोत का काम करना और घुलनशील विटामिनों की पूर्ति करना इसका काम है। स्रोत इसका जो है जहाँ से ये प्राप्त होता है, मिलता है, वो होता है मक्खन से, घी से, वनस्पति तेल और वसा से, तिलहन और गिरी से, मछली का तेल और अंडे की जर्दी यानी जो योक होता है बीच वाला पीला, उसको उसी से हमें वसा मिलता है। अब बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट की। तो कार्बोहाइड्रेट शरीर को शक्ति प्रदान करना इसका काम है। स्रोत जो है जहाँ से हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है वो है अनाज, बाजरा, कंदमूल जैसे कि आलू, चुकंदर, अरबी और चीनी, गुड़ से भी मिलता है। और इसकी कमी से कीटोसिस नामक रोग होता है। कार्बोहाइड्रेट की कमी से जो बीमारी होता है वो होता है कीटोसिस, ठीक है। अब बात करते हैं विटामिन के बारे में। तो विटामिन ए जो है शरीर की चमड़ी और श्लेष्म झिल्ली को स्वस्थ रखना और रात्रि अंधता से बचाव करता है, यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस से बचाव करता है। और जो विटामिन ए हमें मिलता है मछली का तेल से मिलता है, कलेजी से मिलता है, दूध के उत्पाद जैसे कि दही, मक्खन, घी से मिलता है और फल में गाजर और पत्तेदार सब्जियां से मिलता है। विटामिन बी वन जो है इसे, जिसे हम थायमिन बोलते हैं, सामान्य भूख, पाचन शक्ति तथा स्वस्थ स्नायु प्रणाली और भोजन की शर्करा को शक्ति में बदलना इसका काम है। और जो हमें प्राप्त होता है विटामिन बी वन वो कलेजी से, अंडे से, फलिया से, दाल से, गिरी से, तिलहन से, खमीर, अनाज और सेला चावल से हमें प्राप्त होता है। अब बात करते हैं विटामिन बी टू की, जिसे हम रिबोफ्लेविन भी बोलते हैं। कोशिकाओं को ऑक्सीजन के उपयोग में सहायता देना, आँखों को स्वस्थ और साफ रखना तथा नाक मुंह में आसपास पपड़ी न जमने देना तथा मुंह के कोरों को फटने से बचाना इसका मुख्य काम है, ठीक है। और स्रोत जो है जहाँ से हमें प्राप्त होता है वो दूध है, सपरेटा है, दही है, पनीर है, अंडा, कलेजी और पत्तेदार सब्जियाँ, यही, यही इन सब से हमें विटामिन बी टू मिलता है। अब बात करते हैं विटामिन सी की। तो कोशिकाओं को मजबूत बनाना, रक्तवाहिकी की भित्तियों को शक्तिशाली बनाना, संक्रमण की रोकथाम और रोगों से जल्दी मुक्ति पाने की शक्ति प्रदान करना, ये इसका मुख्य काम है। और इसका जो स्रोत है वो है आंवला, अमरूद, नींबू की जाति के फल, ताज़ी सब्जियां और अंकुरित दालें। अब बात करते हैं विटामिन डी की। शरीर को काफ़ी मात्रा में कैल्शियम ग्रहण करने और हड्डी मजबूत बनाने में सहायता देता है। और इसका स्रोत है दूध, मक्खन, अंडे की जर्दी, दूध, पनीर, मछली, तेल और घी। और कैल्शियम और फास्फोरस का हमारे शरीर के लिए क्या भूमिका है, आइए उसके बारे में जानते हैं। हड्डियां और दांत बनाने, रक्त बढ़ाने तथा पेशियों को ठीक रूप से काम करने में सहायक होता है। और इसका स्रोत है दूध और उसके उत्पाद, पत्तेदार सब्जियां, छोटी मछली और अनाज आदि से हमें कैल्शियम और फास्फोरस मिलता है। और आयरन कहाँ से मिलता है? तो प्रोटीन के साथ मिलकर हीमोग्लोबिन बनाना। बात करें स्रोत की, कलेजी, गुर्दा, अंडे, सब्जियां, तिलहन गिरी, फलियां, दालें, गुड़, सूखे मेवे और पत्तेदार सब्जियां से हमें आयरन प्राप्त होता है। और हम आप आपके सामने टेबल दे रखे हैं जिससे कि हमारे विटामिन के जितने भी हैं सोर्स, पर्पस क्या है, उसकी डिफिशियंसी क्या होती है और किस कारण से होता है, सारा आपके सामने लिस्ट है। और आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर करें। Thank you.